हिमाचल प्रदेश में संजौली के बाद मंडी की मस्जिद को लेकर बवाल हो रहा है। आज हिंदूवादी संगठनों ने मंडी की मस्जिद में अवैध निर्माण को लेकर प्रोटेस्ट किया। प्रदर्शनकारियों को हटाने के लिए पुलिस ने वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया और इसी बीच मंडी के नगर निगम आयुक्त ने मस्जिद की दो अवैध मंजिलों को गिराने के लिए 30 दिन का वक्त दिया है। हिमाचल में मस्जिदों को लेकर जिस तरह से विवाद हो रहा है, उसे देखते हुए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने ऑल पार्टी मीटिंग भी बुलाई। बैठक के बाद सुक्खू ने कहा कि जहां भी अवैध मस्जिद है वहां कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी, लेकिन कानून हाथ में लेने की इजाजत किसी को भी नहीं दी जाएगी। वक्फ बोर्ड संशोधन बिल में क्यूआर कोड के माध्यम से रायशुमारी का आज आखिरी दिन है। इसे देखते हुए हिंदू और मुस्लिम पक्ष इस बिल के समर्थन और विरोध में पूरा दमखम लगा रहे हैं। चूंकि आज जुमा है और जुमे के नमाज के लिए मस्जिदों में भारी भीड़ लगी है, इसीलिए दिल्ली, मुंबई, पटना, लखनऊ और अजमेर समेत देश के कई शहरों में मस्जिदों के बाहर क्यूआर कोड लगाए गए हैं और मुसलमानों से इस बिल का विरोध करने के लिए कहा जा रहा है। वहीं कई हिंदूवादी संगठन इस बिल के समर्थन में जी जान लगाए हुए हैं। उन्होंने भी सार्वजनिक जगहों पर क्यूआर कोड लगाए हैं और बिल का सपोर्ट करने की अपील की जा रही है। डीआरडीओ ने आज लगातार दूसरे दिन vertical launch short range surface to air missile का सफल परीक्षण किया है। इस मिसाइल की मारक क्षमता 30 किलोमीटर तक है और ये 12 किलोमीटर की ऊंचाई तक जा सकती है। खास बात यह है कि इस मिसाइल के जरिए दुश्मन के मूविंग टारगेट को हिट किया जा सकता है। ओडिशा में चांदीपुर रेंज से दागी गई इस मिसाइल की एक और खासियत यह है कि इसे दुश्मन के रडार पकड़ नहीं पाने और पलक झपकते ही ये दुश्मन के किसी भी हवाई खतरे को तहस नहस कर सकती है। कर्नाटक के मांड्या में हिंसा के खिलाफ विश्व हिंदू परिषद और दूसरे हिंदू संगठनों ने आज बेंगलुरु के टाउन हॉल के सामने प्रदर्शन किया। VHP के नेता भगवान गणेश की प्रतिमा लेकर प्रोटेस्ट करने पहुंचे थे। हालांकि वहां भारी संख्या में पुलिस फोर्सेस की तैनाती थी, जो इन्हें हिरासत में लेकर गई। बीजेपी ने भी मांड्या में गणेश विसर्जन के दौरान हुई हिंसा की जांच के लिए एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई है। कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री और जेडीएस के नेता एचडी कुमार स्वामी भी आज मांड्या गए। उन्होंने कांग्रेस सरकार पर मुस्लिम तुष्टिकरण का आरोप लगाया है।